नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। जैसा कि आप सभी को पता है, हमारी लास्ट वीडियो है और आप सभी के कमेंट्स पे मैं वीडियो बनाता हूं। पहले आपको शॉर्ट में एक अपडेट देना चाहूंगा। अमेरिका के बाजार इस समय 177 पॉइंट्स डाउन ट्रेड करते हुए दिख रहे हैं। डाउ जोन्स की बात करूं तो, एंड आपको मार्केट के बारे में बताऊं ग्लोबली तो कुछ बड़ी खबरें हैं आज, बहुत बड़ी बड़ी। यूएस का जीडीपी डाटा आया, इंडिया का जीडीपी डाटा आया, यूरोजोन का सीपीआई का इन्फ्लेशन आया, प्लस आपने एक और चीज देखी वो थी ऑस्ट्रेलिया से एफटीए को कहीं ना कहीं थम्स अप मिल गया है। तो ऑस्ट्रेलिया और इंडिया के बीच, बीच में अब फ्री ट्रेड एग्रीमेंट साइन हो चुका है। तो ये तीन चार चीजें आज बहुत पॉजिटिव होती हुई दिखी हैं बाजार के लिए। अब आते हैं ग्लोबली मार्केट को, फिर आपके जो स्टॉक्स है उस पर मैं बात करूंगा। यहाँ पे आज बारह स्टॉक हैं, दस नहीं है, क्योंकि एक ने चार कमेंट, चार स्टॉक्स के नाम बोले हैं, तो मैंने चारों ही उनके कवर कर रहा हूँ, क्योंकि उन्होंने कहा मैं तीन चार दिन से कंटिन्यू कमेंट कर रहा हूँ और आप एक भी बार पिक नहीं करते हैं। देखते हैं आज करते नहीं करते, तो मैंने आज आपके चारों ही स्टॉक्स पिक कर लिए। वैसे मैं एक करता हूँ, ठीक है जी, तो अब मुझे लगता है हमारा सब बराबर हो जाएगा। अच्छा, यूरोप के बाजार बात करें तो फिटसी एक परसेंट ऊपर है, डेक्स में फ्लैट टू पॉजिटिविटी है, कैक आधे परसेंट ऊपर है। यूएस मार्केट की बात करें तो डाउ जोन्स में आधे परसेंट की गिरावट है, लेकिन नैस्डैक इंडेक्स हरे निशान में है। कल IT stocks में इसका मतलब अच्छा मूड माहौल रह सकता है। S and P five hundred flat to negative है, रसल टू थाउजेंड कहीं ना कहीं आधे परसेंट की गिरावट दिखा रहा है। अब आते हैं बिना किसी देरी के स्टॉक्स पे। नायका पहला स्टॉक है जो हमारे व्यूअर का कमेंट है। नायका की बात करें तो ये कहीं ना कहीं डाउन ट्रेंड में ही चल रहा है स्टॉक, और स्टॉक में लोअर लोज लग रहे हैं। आपको मैंने कंटिन्यू कहा है स्टॉक में 195 तक जो भी उछाल आता है उसमें बेचिए ही बेचें, कोई भी एंट्री का मौका नहीं बनता है इस स्टॉक में। इस स्टॉक में 163 अगर ब्रेक होता है, जो कि इसका रिसेंट का लो है, तो स्टॉक में बड़ी गिरावट आएगी। इस स्टॉक में बॉटम फिशिंग और फ्रेश एंट्री दोनों को इग्नोर करें, अवॉइड करें। आपके पास है तो 163 का एसएल रख लें, या फिर आपके पास एक ऑप्शन और है कि एक बाउंस बैक का वेट कर लें, बाउंस बैक में निकल जाएं। इस स्टॉक को लेकर मैं सिंपल सी राय दूं तो ये इस समय नो ट्रेड जोन में चल रहा है, तो मैं आपको बाय सेल करना मुश्किल होगा मेरे लिए, क्योंकि यहाँ से उछाल भी मार सकता है स्टॉक, और उछाल मारता है तो निकलना है, बस इतना समझ लो आप। जिस दिन स्टॉक 235 के ऊपर बंद होगा ना, तब मैं आपको बाय कॉल दूंगा, यहाँ से साठ रुपए बढ़ने के बाद, क्योंकि फिर मुझे सीधे तीन सौ रुपए के लक्ष्य दिखेंगे। अभी नेगेटिव है। चलिए नेक्स्ट Voltas को लेकर कुछ कमेंट्स थे तो Voltas पे बात करते हैं। Voltas में कंटिन्यू गिरावट चल रही है, 819 पे आ चुका है स्टॉक, लोअर लोज लगाता हुआ दिख रहा है, एक साल के लोअर लेवल्स पे, इनफैक्ट दो साल के लोअर लेवल्स पे आता हुआ दिख रहा है ये शेयर आपको। वैल्यूएशन वाइज 71 के पी पे ट्रेड करता है, कोई सस्ता शेयर नहीं है, बट फिर भी ये स्टॉक महंगा मिलता है, इसके नंबर्स खराब आए हैं, और इतना गिरने के बाद भी ये स्टॉक कोई सस्ता नहीं हुआ है, मैं आपको बता दूं। लेकिन क्वालिटी वाइज टाटा ग्रुप का प्रोडक्ट है और ये लेवल्स लॉन्ग टर्म के लिए बेचने वाले बिल्कुल भी नहीं है। अगर आपका व्यू एक साल, दो साल, तीन साल का है तो यहाँ पे बॉटम फिशिंग भी करना स्टार्ट कर दें। आपको मुझे नहीं पता कितना गिरेगा, बट हाँ यहाँ खरीदो, पांच परसेंट का लगा लो अपना भाई कि पांच परसेंट गिरेगा मैं और खरीदूंगा, पांच परसेंट और खरीदूंगा, बट एवरेज इतना मत कर देना पूरी पोर्टफोलियो एक तरफ एक स्टॉक एक तरफ। सिंपल सी बात है, एक लाख का खरीदा है तो दस दस हजार से तीन एस आई पी कर दो पांच पांच परसेंट में, बस पंद्रह हजार और लग जाएगा आपका।
सॉरी तीस हजार और लग जाएगा, यानी थर्टी परसेंट आपने एवरेज कर दिया। इससे ज़्यादा नहीं करना चाहिए। और पूरी पोर्टफोलियो उसके लिए आपकी मिनिमम कहीं ना कहीं दस लाख की होनी चाहिए जब आप तीस परसेंट का एवरेज कर रहे हो एक लाख पे, तो ठीक है। ऐसा नहीं कि आपकी पोर्टफोलियो दो लाख की है, आपने एक लाख ऑलरेडी Voltas में लगा रखा है, तीस हजार और लगा दिया, नहीं, फिर गलत हो जाएगा, फिर आपको लगाना ही नहीं चाहिए। नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करें तो Jk Tyre पे कुछ कमेंट थे, तो Jk Tyre की बात करें तो टायर स्टॉक्स में बड़ी तेजी बनी है। Jk Tyre भी अपने लाइफ टाइम हाइस पे ट्रेड कर रहा है I think. अभी इन स्टॉक्स में बड़ी तेजी बनी है और मुझे लगता है आपको थोड़ा सावधानी से काम करना चाहिए। फ्रेश एंट्री की तो हिम्मत नहीं होगी मेरी आपको देने की, बट हाँ जिस पे है वो स्टॉप लॉस बहुत दूर का बनना है। शॉर्ट टर्म में देखने की कोशिश करूं मैं तो आपके लिए जो स्टॉप लॉस है 192 का है। 192 के स्टॉप लॉस चाहें तो आप बने रह सकते हैं या फिर आप प्रॉफिट बुक भी कर सकते हैं। नेक्स्ट Nureca, ये एक कहीं ना कहीं वेल्थ डिस्ट्रॉयर रहा है और मुझे लगता है जितनी बड़ी गिरावट हो रही है इसमें कंटिन्यू जब भी अपटेक आएगा बड़ा वाला आएगा आपके पास है तो एक उछाल का वेट करें, जो कि उछाल दस परसेंट से छोटा नहीं होगा। बट सवाल ये है कि अभी पाँच सौ पे है, पता चले साढ़े चार सौ तक कोई उछाल ही ना आए, साढ़े चार सौ के बाद आ रहा है दस परसेंट का उछाल, उसमें फायदा क्या हमारा, तो वो मैं नहीं कह सकता हूँ। बट मुझे इतना पता है जो उछाल होगा वो बड़ा होगा और स्टॉक नेगेटिव ही चल रहा है। कल भी कुछ सेलिंग हुई है प्रमोटर पायल के, पायल जी के द्वारा, मेरे को पूरी डिटेल याद नहीं है अभी, बट मैंने पढ़ा था। संवर्धना मदरसन को लेकर कुछ कमेंट्स हैं, तो संवर्धना मदरसन सुमी के बारे में बात, सॉरी मदरसन इंटरनेशनल के बारे में बात करें तो सेवेंटी फोर रुपीज़ पे आके बंद हुआ है स्टॉक। चार्ट्स के अकॉर्डिंग अच्छा दिख रहा है कहीं ना कहीं, seventy five, seventy six rupees पहला टारगेट है, वो निकलता है तो अस्सी रुपए तक ये स्टॉक ऊपर में जा सकता है, बने रहने की राय होगी। Reliance के स्टॉक को लेकर कमेंट्स आए तो Reliance तो लाइफ टाइम हाइस के आसपास पहुंच गया ऑलमोस्ट स्टॉक। मुझे लगता है ये स्टॉक अभी आपको थोड़ी बहुत तेजी और दिखा सकता है, कहीं ना कहीं बने रहने की राय होगी। चलिए नेक्स्ट स्टॉक है Black Rose Industries, long term portfolio का हिस्सा बनाए, शॉर्ट टर्म में नेगेटिव है स्टॉक, सिंपल सी राय है। मैंने इसको लॉन्ग टर्म के लिए एक दो बार रिकमेंड भी करा है। 175 पे कैंडिडेट है ढाई सौ रुपये का, अगर आप इसको एक साल डेढ़ साल का वक्त देते हैं, बहुत ही शानदार केमिकल स्टॉक है ये, मेरे हिसाब से लॉन्ग टर्म में होल्ड करें। IRFC की बात करें कि इसको दोबारा से खरीदना है, क्या लेवल होगा खरीदने का, ये क्वेश्चन है, तो इसका जवाब मैं आपको दूं तो thirty one, thirty one rupees, thirty one point six के आसपास इसमें सपोर्ट स्टार्ट हो जाएगा, तो आप साढ़े इकतीस से खरीदना शुरू करो और तीस रुपए तक अराउंड आप खरीदो और उनतीस रुपए का स्टॉप लॉस रख के स्टॉक में आप पोजीशन बना सकते हैं। अदरवाइज आप इस स्टॉक को इग्नोर भी कर सकते हैं क्योंकि ऑलरेडी काफी भाग चुके हैं रेलवे स्टॉक्स। हैवेल्स को लेकर कुछ कवाल, सवाल थे तो हैवेल्स की बात करता हूं मैं। हैवेल्स का स्टॉक यहाँ पे ट्वेल्व हंड्रेड फिफ्टी थ्री के लेवल्स पे क्लोजिंग देता हुआ दिखा है, सेवेंटी टू के पी पे ट्रेड करता है, कोई सस्ता शेयर नहीं है। फोर्टीन हंड्रेड ट्वेंटी नाइन का हाई है और अभी स्टॉक ट्वेल्व थर्टीन पे मिल रहा है। स्टॉक चार्ट्स के अकॉर्डिंग तो अच्छा ही दिख रहा है, स्टॉक में कहीं ना कहीं बारह सौ साठ के ऊपर ब्रेकआउट भी होगा जो कि स्टॉक को साढ़े तेरह सौ तक लेके जाएगा। तो मुझे लगता है आपको स्टॉक में पोजीशन बनानी चाहिए और होल्ड करना चाहिए। प्रॉपर चार्ट के अकॉर्डिंग बात कर रहा हूँ, बारह सौ बीस का स्टॉप लॉस होना चाहिए क्लोजिंग बेसिस का। नेक्स्ट आइशर मोटर के बारे में पूछता हूँ और ये चारों जो हैं हैवेल्स, आइशर मोटर, Dmart और TCS, ये एक ही व्यूअर के कमेंट्स हैं, तो मैं आपको ही जवाब दे रहा हूँ। होप आप समझ गए होंगे और आपको मिल जाए आपका जवाब। आइशर मोटर में हमने बहुत पहले बाइंग की सलाह दी थी, अभी स्टॉक चार्ट पॉजिटिव हो रहा है, स्टॉक में खरीदारी करने की सलाह है और कहीं ना कहीं रिवर्सल के संकेत आ रहे हैं।
3375 के स्टॉप लॉस से खरीदने की राय है स्टॉक को। पहला टारगेट 3520 का होगा, दूसरा टारगेट कहीं ना कहीं 3600 रुपए तक हो सकता है। कल से सेल्स नंबर आएंगे ऑटो सेक्टर से, अगर सेल्स नंबर अच्छा, अच्छे आते हैं तो डेफिनेटली आपको अच्छी लेवल दिखा सकता है। लॉन्ग टर्म की बात करें तो स्टॉक अभी थोड़ा महंगा हो गया है मेरे हिसाब से, बाकी लॉन्ग टर्म में तो परफॉर्मेंस तो देगा स्टॉक नो डाउट, बट अगर डिप पे मिले तो एवरेज जरूर करना, बेचने की राय नहीं होगी। नेक्स्ट Dmart करंट कंडीशन रख के कुछ इस तरीके से बोला था आपने, मेरे वर्ड समझ में नहीं आया करंट सिचुएशन या करंट कंडीशन क्या मतलब है आपका, बट Dmart को लॉन्ग टर्म के लिए अगर आप रख सकते हो, इन्वेस्टमेंट आपका है, शायद आप कह रहे हो इन्वेस्टमेंट व्यू है, मुझे लगता है ये बहुत ही शानदार स्टॉक है और बहुत बड़ा पैसा बना के देने की दम रखता है। आप में जितना ज़्यादा समय दे सकते हैं दीजिए। TCS में भी सेम राय है मेरी, बहुत अच्छा स्टॉक है, आपकी पोर्टफोलियो कहीं ना कहीं सेफ्टी देगा, बने रहने की राय है। तो ये मेरी वीडियो, होप आपको समझ और पसंद दोनों आई होगी। Thank you so much for watching this video, have a great day guys.